आज जो हम लोग बात करने वाले हैं वो MCQ Wind के सॉल्व करने वाले हैं। विंड जो क्लास नाइन्थ का एक चैप्टर है, ठीक है, और English PGT mains में भी है, ठीक है। तो इस चैप्टर को सॉल्व करेंगे ध्यान से। ये एक्चुअली टेस्ट सीरीज का पार्ट है, इसलिए मैं कुछ आपको कुछ उसका पार्ट ही बता पाऊंगा। वैसे तो इसमें सत्तर क्वेश्चन है जो आपको टेस्ट सीरीज में मिलेंगे, ठीक है। तो टेस्ट सीरीज अगर आप लेंगे तो English Literature के आपको चार हजार क्वेश्चन मिलेंगे टॉपिक वाइज, ठीक है। और अगर ग्रामर, उसमें ग्रामर भी इंक्लूडेड है, ग्रामर के दो हजार क्वेश्चन रहेंगे टॉपिक वाइज और मिक्स। और जुलाई में आपको मिलेगा इसी कोर्स में आपको एमसीक्यूज का एक मॉक टेस्ट, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को without waste of any time. Dear student, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैंने आपको लाइन बाय लाइन समरी पढ़ा दी है, यूट्यूब पे ऑलरेडी अपलोडेड है, आप पहले जाइए उसको देखिए और उसके बाद आके इसको सॉल्व कीजिए, ठीक है। और अगर आपने पहले पढ़ा है इसको तो आप सॉल्व अभी भी कर सकते हैं, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं सेशन को। फर्स्ट क्वेश्चन है, according to the poet who will be our friend if are strong, ठीक है। अकॉर्डिंग टू पोएट, पोएट के अनुसार जो है फ्रेंड कौन है, वी आर स्ट्रॉन्ग, अगर हम स्ट्रॉन्ग है ना तो हमारा फ्रेंड कौन है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो आप लोग मुझे बताइए, क्योंकि ये अभी मैंने लास्ट में आपको पोएम में बताया है, वो उसके अकॉर्डिंग आपका आंसर आना चाहिए, ठीक है। चलिए इसका कमेंट आप लोग नेहा जी ने दे दिया, कुलदीप जी ने दे दिया, अब्दुल जी ने दे दिया, रोशनी जी ने दे दिया, सभी लोग जल्दी से जल्दी दिया कीजिए, जितने लोग भी ऑनलाइन है। अब देखिए ऑनलाइन कितने सारे लोग हैं, लेकिन कमेंट आप लोग कम कम करते हैं, ठीक है। तो कमेंट में कमी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। रश्मि जी, नेहा जी, सभी लोग जल्दी से कमेंट करना चाहिए, है ना। सो डियर स्टूडेंट, इसका आंसर आप लोग का मैं बता दूं कि इसका जो आंसर होगा वो होगा विंड, क्योंकि बताया है कि अगर आप स्ट्रांग होंगे ना तो आपका विंड जो है वो साथी दोस्त बन जाएगा। क्यों? कि जब आपकी जो मेंटल एबिलिटी और जो फिजिकल एबिलिटी अच्छी होगी तो आप जो प्रॉब्लम्स आएंगी ना उसको आप फेस कर जाओगे, ठीक है। तो ये है। क्वेश्चन नंबर टू हमारा है, who breaks the shutter of the window, ठीक है। विंडो के शटर को कौन ब्रेक कर सकता है, कौन है वो, कौन है वो, कौन है? चिल्ड्रन है, बॉय है, नॉटी बॉय है, विंड है, कौन है जो ब्रेक कर सकता है विंडो के शटर को? जल्दी से इसका आंसर मुझे आप लोग बताइएगा और गोली की रफ्तार के साथ बताइएगा, ठीक है। और आप लोग का जो आंसर आ गया है वो दूसरे का आंसर आया है डी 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 डी, और D is the right answer, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा शटर जो है ना, shutter, shutter of the window, window का जो शटर जहां पे वो लगा होता है विंडो, ठीक है, कब्जे से, उसको बोलते हैं, और उसको तोड़ सकता है कौन? विंड, ठीक है। चलिए, अगर आप लोग भी REWA INSTITUTE से जुड़ करके English Test series ज्वाइन करना चाहते हैं, English PGT की, ठीक है, शिक्षक भर्ती की, मेंस वर्ग एक की, तो आप इस नंबर पे मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं, या फिर आप REWA INSTITUTE app डाउनलोड करके भी क्या कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, who name the thing the wind had done, ठीक है, name the thing the wind had done, ठीक है। इसका आंसर मुझे आप लोग दीजिए, name the thing the wind had done.
Brought rain, tore the pages, broke the shutter of the window, ठीक है। जो विंड है ना <clears throat> वो क्या क्या कर सकती है ये पूछ रहा है, ठीक है, या क्या की है, क्योंकि उसने विंड ने क्या क्या किया था, पेपर उड़ा दिए थे, है ना, शटर, विंडो के शटर तोड़ दिए थे, ठीक है, और क्या कर दिया था, और एक उसने और कुछ किया था, ब्रॉट रेन, हाँ रेन को भी लेके आई थी। तो इसका आंसर क्या होगा आप लोग मुझे बताइए, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर क्या होना चाहिए। सभी लोगों ने जो आंसर दिया है वो दिया है D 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 D. So यहाँ पे answer D is the right answer, ठीक है। ऑल ऑफ दीज मतलब यहाँ पे जो, जो विंड है वो रेन भी लेके आई थी, ठीक है, टॉर द पेजेस, ठीक है, and broke the shutters. Next question हमारा है, in the line you tore the pages of the books who is you referring to, ठीक है, तो यहाँ पे यू किसको कहा गया है ये क्वेश्चन पूछा गया है, और मेरा क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे कौन सी फिगर ऑफ स्पीच भी है, तो मुझे आप लोग दोनों आंसर देंगे भाई बंधुओं, ठीक है, और जल्दी देंगे। सो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप लोग को मैं बता दूं कि यहाँ पे जो आंसर होगा उसमें होगा आपका आंसर क्या, all the page, the pages of book, the book, the wind, the poet. यहाँ पे आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फोर का द विंड, ठीक है। जो यू है वो किसको रेफर किया गया है, वो किया गया है विंड को। क्वेश्चन नंबर फाइव है, which word has been repeated in the poem, कौन सा ऐसा वर्ड है बंधुओं जो रिपीट हुआ है पोएम में, स्टीडफास्ट, क्रश्ड, स्ट्रॉन्ग, क्रम्बलिंग, या रिपीटिंग आपकी उसमें फिगर ऑफ स्पीच भी है, ऐसा कौन सा वर्ड है, जल्दी से बताइए मुझे। चलिए, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव का जो मैं आपसे आंसर जानना चाह रहा हूँ वो आप लोग का लगभग आ भी गया है, और फाइव का आंसर आप लोग का है क्रम्बलिंग। मैंने आपको बताया था क्रम्बलिंग जो वर्ड है सबसे ज्यादा क्या हुआ, रिपीट हुआ है, ठीक है। चलिए, ये मेरा नंबर है, इस पे आप बात कर सकते हैं अगर कोई क्वेरी है तो। REWA INSTITUTE app डाउनलोड करके टेस्ट सीरीज और मेन कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, who are negatively affected by the wind, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है विंड से क्या अफेक्टेड, कौन अफेक्टेड होता है बुरी तरह से, ठीक है। Weakling, strong people, both A and B and none of these. Question number six का आंसर जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए। यहाँ पे नेहा जी ने दे दिया आंसर, ठीक है, क्रम्बलिंग, ठीक है, ए इसका सिक्स नंबर का आंसर सभी लोग दीजिए। रोशनी जी ने दे दिया, नेहा तिवारी जी ने दे दिया, और भी लोग जो जुड़े हैं, अब्दुल जी ने दे दिया, ठीक है, कामना जी भी आंसर दिया करें, ठीक है, कामना जी ने भी दे दिया, कुलदीप जी ने भी दे दिया।
चलिए सब लोग का आंसर आ गया है और आप लोग को मैं बताऊं क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर होगा ए वीकलिंग, ठीक है। ध्यान रखिएगा वीकलिंग मतलब जो कमजोर व्यक्ति होता है ना उसको विंड जो है बहुत जल्दी परेशान करती है। विंड मतलब क्या है, जो भैया प्रॉब्लम्स है, जो दिक्कतें हैं, जो अड़चने हैं वो आती हैं और उस व्यक्ति को जो कमजोर है उसको बर्बाद करके रख देती हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन बताइए, whom does wind good god like. यहाँ पे क्यों ऐसा कहा गया है कि भैया जो विंड है ना वो गॉड भगवान की जैसे है, ठीक है। तो इसका क्या किसके लिए जो विंड है वो भगवान के जैसे है? Weak people, those who talk to it, strong people, none of these. बहुत बढ़िया, सभी के आंसर लगभग लगभग सही है, ठीक है। Who who, uh, those who talk to it, नहीं नहीं अब्दुल जी, इसका आंसर सी होगा, स्ट्रॉन्ग पीपल, ठीक है, गॉड लाइक, ठीक है। स्ट्रॉन्ग पीपल का कुछ कर नहीं सकती ना इसलिए। क्वेश्चन नंबर है eight, which word is in the poem means to prosper. यहाँ पे एक वर्ड मिला था प्रॉस्पर, उसका मतलब क्या होगा? स्टीडफास्ट, फ्लोरिश, बिनोप्स, क्रम्बलिंग, क्या होगा क्वेश्चन नंबर एट का आंसर? आप लोग मुझे दीजिए जल्दी से। बिनोप्स, बिनोप्स, आंसर नंबर एट का आंसर प्रॉस्पर। प्रॉस्पर मतलब क्या होता है मैं आपको बता दूं, इसका मतलब होता है फलना फूलना, ठीक है, मतलब प्रगति करना कुल मिला के, ठीक है। फ्लोरिश मतलब टू ग्रो, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे इसका जो आंसर होगा टू प्रॉस्पर का वो होगा आंसर बी। अब जितने लोगों ने बी दिया है आंसर वो सही है, ठीक है। जो सी दे रहे हैं बिनोप्स वो गलत है, ठीक है। टू प्रॉस्पर मतलब क्या होता है? प्रॉस्पर मतलब होता है भैया फलना फूलना, प्रगति करना, और फ्लोरिश मतलब भी ये सेम यही होता है, ग्रो करना, बढ़ना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के लिए देवियों सज्जनों है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग को जो मैंने वो दिया होगा, क्या बोलते हैं, अम, जो मेन नोट्स, उसमें वर्ड मीनिंग्स हैं उनको भी आप थोड़ा सा पढ़ते रहिएगा, ठीक है। जो स्पेशली पोयम में तो जरूर याद रखिएगा क्योंकि पोयम के ही क्वेश्चन बनते हैं। The destructive power of the wind is a symbol of, जो पावर है ना, जो सिंबल है ना destructive power of wind, wind का जो सिंबल है वो किस चीज का है? एडवर्सिटीज का है, प्रॉब्लम्स का है, चैलेंजेस का है, या ऑल ऑफ दीज का है? क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर जिसने दे दिया ना सही सही, तो उसको मेरी तरफ से शाबाशी मिलेगी आज, ठीक है। मैं जानता था, मैं जानता था आप लोग नाइन का आंसर डी देंगी, नेहा जी, कामना जी, कुलदीप जी, चरण सिंह जी, सब लोग D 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 बोल रहे हैं। डी डी का आपने मतलब रट्टा लगा दिया एकदम यहाँ पे तो, लेकिन इसका आंसर मैं आप लोग को बताऊं क्या होगा। नाइन का आंसर होगा ए, एडवर्सिटीज, ठीक है, ध्यान रखिएगा नाइन का आंसर होगा बी नहीं होगा, बी नहीं होगा। प्रॉब्लम्स, चैलेंजेस, एडवर्सिटीज में सब इंक्लूडेड होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो आंसर नाइन का देना चाहिए था वो होता है आपका नाइन का आंसर ए, ठीक है, जिसको बोलते हैं एडवर्सिटीज। और एडवर्सिटीज मतलब होता है कठिनाइयां, समस्याएं और विपत्ति, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा सभी लोग, बहुत बढ़िया। चलिए, तो इसका नाइन का आंसर ए होगा, इस चीज को ध्यान रखिएगा। ऐसे ही क्वेश्चन परीक्षा में आकर के ना अपने एक नंबर काट ले जाते हैं, और ऐसे क्वेश्चन परीक्षा में कम से कम पांच होते हैं, ठीक है। पांच में से दो अपने से बन जाते हैं, तीन अपने से नहीं बनते, और फिर वही अपन लोग घर पहुंच के क्या बोल रहे होते हैं, अरे यार बन जाता मुझसे, वो तो मुझे बनता था, पता नहीं कैसे गलत हो गया, वो ऐसे हो गया, वैसा हो गया, ऐसा अपन सोचते हैं, ठीक है। चलिए, इसीलिए मैं बोलता हूँ टेस्ट सीरीज ज्वाइन कीजिए REWA INSTITUTE app डाउनलोड करके। Next question, question number ten, what is the manage of the poem, message of the poem, ठीक है। इस पोएम का मैसेज क्या है, जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स पे। फिर be firm and strong, make a strong window और stop the wind, all the of these. जल्दी से क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर, गोली की रफ्तार के साथ आना चाहिए भैया answer. What is the message of the poem, ये पोएम किस उद्देश्य के लिए बनाई गई है, क्या उसका मैसेज होना चाहिए, आप लोग मुझे बताइए। अभी कुलदीप जी, हाँ ठीक है, अब्दुल जी बोल रहे हैं ए होगा, सभी लोग लगभग ए बोल रहे हैं, और A is the right answer, ठीक है। बी फर्म एंड स्ट्रॉन्ग मतलब हमको ना हमेशा हर सिचुएशन के लिए, हर एडवर्सिटीज के लिए तैयार रहना चाहिए। बी फर्म एंड स्ट्रॉन्ग, कठिनाई मतलब स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, ठीक है, उन सब चीजों से लड़ने के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन के बाद आ गया भैया eleven, whom does the poet make a request to? The book, the children, the wind, all of this. किससे, किससे हमारे पोएट भैया जो है रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि ना आओ, आराम से आना विंड, आराम से आना, नहीं तो मेरे जो, अ, बुक रखी हुई ना सेल्फ में वो गिर जाएंगी, ठीक है। ये किसके लिए बोलता है, जल्दी से बताइए मुझे। इलेवन का आंसर क्या होगा? इलेवन का आंसर आप लोग ने जो दिया है लगभग लगभग सही है, C is the right answer, ठीक है। इलेवन का सी सही आंसर है, ठीक है। तो यहाँ पे जो रिक्वेस्ट पोएट कर रहे हैं भैया विंड से कर रहे हैं कि धीरे से आना, ठीक है। चलिए, ये मेरा नंबर है, ठीक है, ये REWA INSTITUTE app है, ये गूगल प्ले स्टोर से या डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उससे डाउनलोड कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कीजिएगा जिसमें 6000 क्वेश्चन मिलेंगे, 4000 English Literature के, 2000, अ, English grammar के। इसमें मैं आप लोग को मॉक टेस्ट भी दूंगा, ठीक है। जितने लोग ये टेस्ट सीरीज लेंगे उनको मॉक टेस्ट भी मिलेगा, ठीक है। <clears throat> जुलाई में मिलेगा, अभी नहीं मिलेगा जुलाई पे। Which figure of speech has been used in the poem, ठीक है। Which figure of speech has been used in the poem, ठीक है। कौन सी फिगर ऑफ स्पीच है जो क्या है यूज हुई है पोएम में? सिंबोलिज्म हुई है, एनाफोरा हुई है, पर्सोनिफिकेशन हुई है। चलिए जल्दी से बताइए कौन सी फिगर ऑफ स्पीच का यूज किया गया है इस पोएम में, और उम्मीद है आप लोग सही आंसर भी देंगे और जल्दी से आंसर देंगे। चलिए तो आंसर आप लोग को 12 का मैं दे दूं। <clears throat> देवियों सज्जनों, यहाँ पे 12 का जो आंसर होगा वो आंसर होगा D. D is the correct answer, क्योंकि मैंने आपको सिंबोलिज्म भी बताया था, मैंने एनाफोरा भी बताया था, पर्सोनिफिकेशन भी बताया था, ठीक है। तो ये तीनों पर्सोनि, ये तीनों जो है लिटरेरी डिवाइसेस में होंगी। क्वेश्चन नंबर 13 की बात करें, tell a bird in the poem which is the, uh, antonyms of foolish. जो फुलिश होता है ना, फुलिश मतलब होता है मूर्ख, मूर्ख का एंटोनिम्स आपको बताना है, मतलब आपको विपरीत वर्ड बताना है, ठीक है, विलोम शब्द बताना है क्वेश्चन नंबर 13 का। और आपका आंसर आना चाहिए बहुत जल्द कमेंट बॉक्स पे, ठीक है। जल्दी से क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर बता दीजिए, जल्दी से जल्दी से, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात, क्या बात, क्या बात, सही है, बहुत बढ़िया। सो डियर स्टूडेंट, सभी के लगभग आंसर सही है। फुलिश मतलब होता है मूर्ख, इसका मतलब होना चाहिए होशियार या चतुर, तो भैया यहाँ पे आ गया क्लेवर, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड हमारा है how can be, how can we be friends with the wind. भैया विंड के कैसे दोस्त बन सकते हैं ये बताइए, क्योंकि पोएट ने आपको पोएम में बताया था कि हम कैसे दोस्त बन सकते हैं विंड के, ठीक है। मतलब हवा के दोस्त बनना है, मतलब जो बुराई है, जो कठिनाइयां हैं ना, उसके एडवर्सिटीज हैं, उसके हम कैसे मित्र बन सकते हैं, वो आप लोग मुझे बताइए, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर कमेंट बॉक्स पे। क्वेश्चन नंबर 14 पे आइए, 14 पे 14 का आंसर दे रहे हैं कुलदीप जी, डी बोल रहे हैं, ऑल ऑफ दीज। अच्छा ठीक है, बहुत बढ़िया, डी डी डी। अच्छा सभी लोग डी दे रहे हैं, मतलब इसका मतलब सभी लोग जो डी दे रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है। और यस, आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले यहाँ पे सी रोशनी नहीं होगा आंसर, बी ही हो, डी ही होगा, ठीक है। डी फॉर डॉग मतलब ऑल ऑफ दीज। क्यों? कि बाय बिल्डिंग स्ट्रॉन्ग होम, सबसे पहले अपने घर को मजबूत करो, अपने दरवाजों को मजबूत करो, अपनी बॉडी को स्ट्रॉन्ग करो एंड अपने हार्ट को मजबूत करो। ये सबसे लास्ट में, लास्ट, लास्ट सेकंड लास्ट लाइन थी, सेकंड लास्ट स्टेंजा था, उसमें ये बात मैंने आपको बताई थी, ठीक है।
तो देवी सज्जनों, आज का सेशन हमारा यहीं पे खत्म होता है। जो भी REWA INSTITUTE app से स्टूडेंट जो देख रहे हैं, यूट्यूब पे जो हमें देख रहे हैं, हमारी टेस्ट सीरीज को देख रहे हैं, ठीक है, तो इस नंबर पे मुझे आप कॉल कर सकते हैं। और साथ में अगर आप REWA INSTITUTE से जुड़ करके English PGT mains, NET SET, JRF की तैयारी करना चाहते हैं, या फिर आप तैयारी करना चाहते हैं किस चीज़ की, English PGT mains की, ठीक है, इंग्लिश टीजीटी वर्ग दो की, तो आप REWA INSTITUTE app डाउनलोड करके हमसे जुड़ सकते हैं और निश्चित तौर पे आपको अच्छी एजुकेशन मिलेगी, स्पेशली Literature की, ठीक है। तो दे, देवी सज्जनों, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पे। जब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा। कल फिर से दो पोयम होंगी, मैं आप लोग को बता दूं, कल फिर से दो पोयम होंगी, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पे। Thank you for watching dear students.